iQOO का Z7 5G या फिर OnePlus का Nord CE Lite 3, दोनों में से कौन सा फोन सही रहेगा? अगर ऐसा कोई डाउट आपके मन में है तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हो। एकदम शॉर्ट में पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे कि ये फोन आपको लेना चाहिए या फिर ये। अभी फिलहाल के लिए इस वीडियो को मैं कुछ पॉइंट्स के अंदर डिवाइड कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी रहे। शुरुआत करते हैं इन फोन की बिल्ड क्वालिटी के साथ। दोनों फोन प्लास्टिक बिल्ड के साथ आते हैं, एक मैट फिनिश है, एक ग्लॉसी। iQOO वाले के साथ में प्लस पॉइंट ये है कि ये बहुत ही कंफर्टेबल है, कॉम्पैक्ट साइज में आता है, लाइट वेट है और काफ़ी स्लिम भी है। और मैट फिनिश होने की वजह से आप इसको बिना कवर के भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन Nord CE 3 Lite को नहीं कर सकते क्योंकि ग्लॉसी बैक है, स्मर्चेस बहुत जल्दी आते हैं, साथ ही साथ स्क्रैचेस आने के चांसेस भी है। इवन थोड़े बहुत तो आ भी चुके हैं, जबकि मैंने इसको काफ़ी संभाल के रखा था। और ये फ़ोन iQOO के मुकाबले ना थोड़ा सा ब्रॉड है, थिकनेस वगैरह भी इसका थोड़ा सा ज़्यादा है, तो सिंगल हैंड यूज़ करना इतना आसान नहीं होगा। बाकी लुक वाइज आप देख लो आपको कौन सा डिवाइस ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब बात करते हैं इन फोन के डिस्प्ले की, जहाँ पर सीन पूरा चेंज हो जाता है। एक एमोलेड डिस्प्ले के साथ आता है और एक आईपीएस एलसीडी के। ऑन पेपर स्पेक्स अगर आप देखोगे ना तो iQOO Z7 5G यहाँ पर बेटर डिस्प्ले फीचर आपको ऑफर करता है। नॉच की वजह से हो सकता है ये आपको एक मॉडर्न डिस्प्ले ना लगे, लेकिन क्वालिटी में कोई कमी नहीं है क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले है, आईपीएस एलसीडी से काफ़ी बेटर कलर प्रोड्यूस करती है, व्यूइंग एंगल्स भी काफ़ी अच्छे हैं, डिटेल्स अच्छे होते हैं, डीप ब्लैक्स काफ़ी अच्छे से नोटिस हो जाते हैं। आज के टाइम में यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा कंटेंट देखा जाता है, तो ये जो iQOO Z7 5G है ना, यहाँ पर आप 4K video देख सकते हो, लेकिन ये जो OnePlus Nord CE Lite है ना, ये फुल एचडी से ही ऊपर नहीं जाता क्योंकि प्रोसेसर जो है 4K support ही नहीं करता। वैसे Nord CE Lite 3 में जहां साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया है, वहीं iQOO Z7 5G में आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है। बाकी साउंड क्वालिटी आपको Nord CE Lite 3 के साथ में बेटर देखने को मिलेगी क्योंकि यहाँ पर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, लेकिन iQOO Z7 5G के अंदर आपको सिंगल स्पीकर दिया है। और वहीं iQOO Z7 5G IP54 rating के साथ में आता है, तो हल्के फुल्के पानी की छींटे अगर इस फोन में पड़ भी जाते हैं ना तो ये सर्वाइव कर जाएगा। लेकिन OnePlus Nord CE Lite 3 है ना, यहाँ कोई रेटिंग नहीं है। परफॉर्मेंस की बात करें तो iQOO Z7 5G के अंदर MediaTek का 920 है और Nord CE Lite 3 में Snapdragon का 695। दोनों 5G processor हैं। iQOO Z7 5G में 6 5G के बैंड है और Nord CE Lite 3 में आपको 9 5G के बैंड मिलते हैं। 5G connectivity दोनों ही फ़ोन में काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है और दोनों फ़ोन में 4G plus consistent show भी करता है। रही बात परफॉर्मेंस की, तो आप गीकबेंच स्कोर देख सकते हो। iQOO Z7 5G के स्कोर्स थोड़े से बेटर है, जिसका सीधा सा मतलब है कि डे टू डे टास्क के अंदर आपको इस फोन के साथ में थोड़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, चाहे ऐप ओपनिंग की बात करूँ या फिर मल्टीटास्किंग की या फिर इसका RAM management. iQOO Z7 5G slightly better निकल कर आता है। और तो और अगर आपको गेमिंग करनी है तो iQOO Z7 5G से बेटर ऑप्शन हो ही नहीं सकता। बिना सोचे समझे आप iQOO Z7 5G के साथ जा सकते हो। अब बैटरी की बात करें तो 4500 mAh की बैटरी आपको iQOO Z7 5G के साथ मिलती है, साथ में 44 वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। और OnePlus Nord CE Lite 3 के साथ आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है, जहां पर आपको 67 वोट की फास्ट चार्जिंग दी है। दोनों फोन के साथ में बैटरी बैकअप ऑलमोस्ट सेम देखने को मिलेगा, एक से डेढ़ दिन का। तो भले ही 500 mAh की बैटरी इस फोन में ज्यादा मिलती है, लेकिन आप ये भी तो देखो कि यहाँ पर डिस्प्ले साइज बड़ा है और वो भी आईपीएस एलसीडी है, तो बैटरी कंजप्शन आपको थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा कंपेयर टू एमोलेड। बस इसी वजह से बैटरी बैकअप के अंदर इतना कोई खास डिफरेंस नहीं है, लेकिन हाँ चार्जिंग में आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस देखने को मिल सकता है। तो iQOO वाले फ़ोन को फुल चार्ज करने में लगभग एक घंटे के आसपास टाइम लगता है और ये जो OnePlus Nord CE Lite है यहाँ पर आपको 50 मिनट के आसपास टाइम लगेगा। अब आते हैं सबसे मेन चीज़ के ऊपर और वो है इन फोन के कैमरास। बाय the way अगर आपको वीडियो अभी तक पसंद आ रहा है तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक कर देना। पीछे की तरफ दोनों फोन में काम का सिर्फ एक ही सेंसर है। iQOO के अंदर 64 मेगापिक्सल का कैमरा है OIS के साथ और Nord में आपको 108 मेगापिक्सल मिलता है विदाउट OIS। अब ये जो OIS वाला फीचर है ना, ये प्रैक्टिकल लाइफ में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस दोनों फ़ोन के बीच में क्रिएट करता है, चाहे फोटोज़ की मैं बात करूँ या फिर वीडियोज़ की। iQOO के वीडियोज़ में डिटेल्स बहुत अच्छे होते हैं और ये वीडियो बहुत ही स्टेबल होते हैं क्योंकि OIS और EIS दोनों काम करते हैं। वही Nord CE 3 के वीडियो के अंदर डिटेल्स भी कम होते हैं और सिर्फ EIS ही काम करता है। और Nord CE 3 में आपको ten eighty p thirty F P S तक के वीडियो बनाने का ही ऑप्शन मिलता है, लेकिन iQOO Z7 5G में आप ten eighty p thirty F P S, sixty F P S, even four K thirty F P S तक के वीडियो भी यहाँ आप आराम से बना सकते हो। अब अगर फोटोज की बात करें तो iQOO Z7 5G के जो फोटोज होते हैं वहाँ डिटेल्स बेटर होते हैं, फोटोज शार्प होते हैं, स्किन टोन्स और कलर्स को काफ़ी अच्छे से बैलेंस कर लेता है और सबसे मेन बात कि कंसिस्टेंट रिजल्ट आपको शो करता है। वही Nord CE 3 Lite के अंदर फोटोज जो होते हैं ना वो इतने कंसिस्टेंट नहीं होते, फोटोज में कलर्स कभी ज़्यादा ब्राइट कर देता है, कभी काफ़ी ज़्यादा डल कर देता है और डिटेल्स तो आपको क्या बताऊं बहुत ही कम होते हैं। ये चीज़ आप बहुत ही अच्छे से नोटिस करोगे जब आप फोटोज़ को जूम वगैरह करोगे। और OIS feature का असली पता आपको नाइट फोटोग्राफी या फिर लो लाइट के अंदर चलेगा। फोटोज में डिटेल्स बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं, फोटोज काफ़ी ब्राइट होते हैं। तो कैमरा को लेकर मैं सिर्फ इतना बोलूंगा कि iQOO Z7 5G यहाँ पर क्लियर विनर है। बाकी अगर बात करें सेल्फी कैमरा की तो iQOO के सेल्फी कैमरा में जो डिटेल्स होते हैं कंपेयर टू Nord थोड़े बेटर देखने को मिलते हैं। Nord CE 3 का कैमरा जबरदस्ती फोटोज को ब्राइट करने की कोशिश करता है। सेल्फी में iQOO का डायनेमिक रेंज और लाइट कंट्रोल ज्यादा अच्छा है compare to Nord CE 3 Lite। हालांकि फ्रंट कैमरा पर दोनों ही ब्रांड को काम करने की जरूरत है, बस OnePlus को थोड़ा ज्यादा काम करने की जरूरत है। वीडियोस में दोनों ही फोन में आपको ten eighty p thirty F P S तक की वीडियो बनाने का ऑप्शन मिलता है और वहां पर भी iQOO के डिटेल्स और स्किन टोन्स थोड़े अच्छे होते हैं। EIS दोनों में इतना अच्छे से काम नहीं करता। सॉफ्टवेयर वाइज दोनों फोन के अंदर लेटेस्ट एंड्रॉइड 13 आपको मिलेगा, जहां iQOO Funtouch OS और OnePlus Oxygen OS के ऊपर रन करता है। सॉफ्टवेयर दोनों ही फोन का काफी अच्छा है। iQOO में ब्लॉटवेयर थोड़े से ज्यादा है और OnePlus पे बहुत ही कम है। UI दोनों फोन में काफी स्मूथ है, हल्का सा OnePlus के साथ में थोड़े से जिटर है जो कि अपडेट वगैरह से फिक्स हो सकते हैं। वैसे अपडेट में मैं आपको बता दूं 2 साल के बड़े मेजर अपडेट आपको मिलेंगे, साथ ही साथ 3 साल के जो सिक्योरिटी अपडेट है वो आपको दोनों ही फोन के साथ में देखने को मिल जाएंगे। अगर पर्सनली मैं मेरी बात करूँ तो मुझे OnePlus का जो ऑक्सीजन UI है वो थोड़ा ज़्यादा पसंद है। बाकी आपकी पर्सनल चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा UI ज़्यादा पसंद आता है। तो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी, अब आप खुद डिसाइड करो कि आपको OnePlus के साथ जाना है या फिर iQOO के। वैसे विनर तो यहाँ पे iQOO ही है, तो अगर 20,000 के सेगमेंट में कोई फ़ोन लेना चाहते हो तो आप इस फोन के साथ में जा सकते हो। I hope ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।